आज की वीडियो में हम आपको सिखाएंगे अगर आप सूट में पीछे का गला जीरो से साढ़े चार इंच का बनाते हैं तो हम आर्मोल शोल्डर की कटिंग कैसे कर सकते हैं किसी भी साइज की। तो hello guys, Gyan Fashion Boutique में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको सिखाएंगे अगर आप तीस इंच से पैंतालीस इंच या फिर छत्तीस इंच या फिर अड़तीस इंच किसी भी साइज की सूट की कटिंग कर रहे हैं और आप पीछे का गला बना रहे हैं जीरो से साढ़े चार इंच, तो हम आर्मोल शोल्डर की कटिंग कैसे कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको सिखा रखा है। छोटी सी वीडियो अच्छे से वॉच करेंगे तो आप एक ही बार में ही सीख जाएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए, पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि दोस्तों सिलाई से रिलेटेड वीडियो आपको मिलती रहेंगी। तो आइए दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट और सीखते हैं कुछ नया। जैसे दोस्तों यहाँ पर हमने सूट का कपड़ा बिछा रखा है। नॉर्मल दोस्तों जो हमने कपड़े बिछाए हैं फ्रंट पल्ला और बैक पल्ला साथ में बिछा देंगे, क्योंकि जो हमारी कटिंग हो जाएगी फ्रंट पल्ले और बैक पल्ले की साथ में कटिंग हो जाएगी। मेरी तरफ है वन साइड, वन साइड की तरफ से मैंने दोनों पल्ले बराबर से बिछा रखे हैं। आपको कपड़ा आगे पीछे नहीं रखना है, ठीक है। और आपकी तरफ जो रहेगा कपड़ा ओपन ओपन साइड इस तरीके से रहेगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, जैसे सूट में जो हमारी नॉर्मल कटिंग होती है वैसे मैंने यहाँ पर कमर का निशान, कमर का जो फिटिंग है वो निशान लगा रखे हैं, चाक ओपन का निशान और हिप का जो नाप होता है फिटिंग का वो हमने निशान लगा रखे हैं। यहाँ पर दोस्तों हमने घेर घेरे का भी निशान इस जगह पे लगा रखा है और लंबाई इसमें हम फुल बनाएंगे जितनी हमारी लंबाई बन जाए, ठीक है। अब यहाँ पर बारी आती है नीचे की जो कटिंग होती है वो नॉर्मल हर एक सूट साइज में अलग तरीके से नहीं होती है, एक जैसी होती है, सेम कटिंग होती है। कमर से जो नीचे की कटिंग होती है वो हमारी सेम होती है किसी भी साइज का आपका सूट हो। लेकिन जब हमारी आर्मोल और शोल्डर की जो कटिंग होती है वो हर साइज में अलग तरीके से होती है, चेंज हो जाती है। अब इसमें दोस्तों जैसे जो आर्मोल की शोल्डर की कटिंग होती है वो चेस्ट के हिसाब से होती है और बैक गले के हिसाब से होती है। यहाँ पर दोस्तों जो हमारी चेस्ट साइज है वो तैंतीस इंच है। तैंतीस इंच कैसे तैयार है वो मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे जो हमारा बॉडी की चेस्ट थी, बॉडी का जो नाप था तीस इंच हमारी बॉडी का नाप लिया था, इसमें हमने तीन इंच की लूजिंग दी है, तैंतीस इंच हमारा तैयार नाप हो गया है। इसी तरीके से आपका तैयार नाप होना चाहिए। जैसे मैं आपको सिखा रहा हूँ तैंतीस इंच चेस्ट, चेस्ट साइज तैयार चेस्ट के हिसाब से कटिंग, वैसे ही दोस्तों आपका बॉडी के नाप से लूजिंग देने के बाद आपके तैयार नाप आना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों आपका तैंतीस इंच हो सकता है या फिर यहाँ पर आपका चौंतीस हो सकता है, पैंतीस हो सकता है, छत्तीस हो सकता है, या फिर अट्ठाईस नाप हो सकता है, या फिर आपका तीस इंच नाप हो सकता है, कुछ भी नाप हो सकता है। लेकिन जो मैं आपको आर्मोल शोल्डर की कटिंग करना सिखाऊंगा सेम तरीका रहेगा हर एक साइज में। अब यहाँ पर जैसे पीछे का गला जो हमारा बनेगा, बैक नेक जो हमारा बनेगा वो दोस्तों बनेगा जीरो से साढ़े चार इंच तक। अब जीरो से साढ़े चार इंच में हमारा हाफ कॉलर आ जाएगा, बॉड नेक आ जाएगा, बंद गला आ जाएगा, ठीक है। कोई सा भी आपका गला हो, यहाँ पर एक दो तीन चार इंच का भी आपका गला हो सकता है, तो यानी कि जीरो से साढ़े चार इंच में हमारे सारे गले आ जाते हैं।
अब यहाँ पर हमारी आर्मोल की कटिंग कैसे होगी, शोल्डर की कटिंग कैसे होगी, उसमें एक छोटा सा फॉर्मूला है। आपको जो नाप लेना है शोल्डर का, आप तो आपको एकदम फिक्स नाप लेना है। जैसे इसका शोल्डर जो हमारा है वो चौदह इंच है, आपको फिक्स नाप लेना है, शोल्डर आपका कम ज़्यादा ना हो। जैसे दोस्तों इसमें हमारा जो शोल्डर है वो है चौदह इंच। अब चौदह इंच को हाफ करेंगे इस तरीके से, ठीक है। हाफ करने के बाद हम क्या करेंगे, इसका जो हाफ हो जाएगा वो हो जाएगा सात इंच। अब सात इंच में आपको आधा इंच ऐड करना है तो हमारा टोटल हो गया साढ़े सात इंच। इंच टेप ऊपर जो हमने निशान लगा रखा है उसी के बराबर से रखेंगे और यहाँ पर साढ़े सात इंच पे आर्म लेंथ का निशान लगा देंगे। आपका कोई सा भी साइज हो सेम आपको इसी तरीके से फॉर्मूला अपनाना है और यहाँ पर आपको सीधा निशान लगाना है आर्म लेंथ का, ठीक है। ये हमारी आर्म लेंथ का निशान हो गया। अब इसी निशान पे हमारे चेस्ट का निशान लग जाएगा। चेस्ट साइज तैंतीस इंच है, हाफ हिस्सा हो जाएगा इसका साढ़े सोलह इंच और साढ़े सोलह इंच का हाफ हो जाएगा सवा सवा आठ इंच। तो जितने भी आपके चेस्ट हो उसमें चौथा ही भाग फिटिंग का निशान लगाते हैं सूट में, ठीक है। इस तरीके से निशान लगाने के बाद हमें क्या करना है, सेफंटी लेनी है। कमर और चेस्ट का निशान हम इस तरीके से सीधा कर देंगे। अब उसके बाद यहाँ से डेढ़ से दो इंच तक का टाइट लूज का मार्जिन छोड़ते हैं। जैसे बाई चांस हमारा सूट टाइट हो जाए तो हम आगे चल के इसको टाइट कर सकते हैं या फिर लूज कर सकते हैं, ठीक है। चेस्ट साइज हमारी तैंतीस इंच हो गई। अब यहाँ पर आर्म लेंथ का जो निशान लगा उस पर हमारी फ्रंट क्रॉस और बैक क्रॉस का निशान लगता है। तो नॉर्मल दोस्तों आपको क्या करना है, जैसे फ्रंट क्रॉस और शोल्डर का जो हमारा निशान लगेगा, यहाँ पर जैसे शोल्डर हमारा है चौदह इंच, तो चौदह इंच हाफ करेंगे। जैसे हमारा शोल्डर हो गया चौदह इंच, इसको हाफ कर देंगे, ठीक है। इस तरीके से हाफ करने के बाद हमें क्या करना है, सात इंच आएगा, सात इंच इस तरीके से नॉर्मल निशान हमें लगा देना है, ठीक है। ये हमारा जो निशान लग गया, ये हमारा लग गया बैक क्रॉस का निशान। अब पौने एक इंच पीछे हटाकर निशान लगाएंगे इस तरीके से, ये हमारा लग जाएगा फ्रंट क्रॉस का निशान। इसी तरीके से हमारे बैक क्रॉस और शोल्डर फ्रंट क्रॉस के निशान लगते हैं। अब नॉर्मल दोस्तों हमारी शोल्डर की कटिंग होगी। शोल्डर की कटिंग दोस्तों जैसे साढ़े सात इंच हमने आर्मो लेंथ का निशान लगाया था, जो हमने साढ़े सात इंच आर्मो लेंथ का निशान लगाया था, वही निशान हमें शोल्डर का निशान इस तरीके से लगा देना है, ठीक है। इस तरीके से ही हमारा निशान लग जाएगा। इसमें हमारी बाजू मार्जिन जो अटैच होगी बाजू, उसका भी हमारा मार्जिन ऐड है, ठीक है। अब यहाँ से आपको गले ब्रोड का ढाई इंच पे पौने तीन इंच पे जितना पहनना पसंद करें उसी हिसाब से आपको गला ब्रोड का निशान लगाना है। अब कंधी नीचे की तरफ दोस्तों आपको पौने एक इंच डाउन करनी है नीचे की तरफ, ठीक है। इस तरीके से डाउन करेंगे और जो फ्रंट क्रॉस जो हमारे गले ब्रोड का निशान लगा है इस पे इस, इस निशान को सीधा कर देंगे नीचे डाउन करते हुए। बैक क्रॉस का शोल्डर का निशान हमें इस तरीके से सीधा करना है। अब उसके बाद फ्रंट क्रॉस और शोल्डर का हमें निशान सीधा करना है। इस तरीके से सीधा करने के बाद हमें सबसे पहले फ्रंट क्रॉस के आर्मोल में शेप देनी है इस तरीके से, ठीक है, फिनिशिंग से। और उसके बाद दोस्तों हमें बैक क्रॉस के आर्मोल पे शेप देनी है, ठीक है। इस तरीके से बैक क्रॉस और फ्रंट क्रॉस के आर्मोल में हमारी सेफ लग जाएगी आर्मोल की। अब नॉर्मल हमें क्या करना है, इस सूट की कटिंग करनी है। यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको समझाया था आपका कोई सा भी यहाँ पर नाप हो सकता है, ठीक है, चेस्ट का, लेकिन आपका तैयार नाप होना चाहिए। तो मैंने जैसे आपको समझाया है आर्मोल शोल्डर की कटिंग करना, फ्रंट क्रॉस की कटिंग करना, बैक क्रॉस की कटिंग करना, नॉर्मल तरीके से हर एक साइज में एक ही तरीका फॉर्मूला अपनाया जाएगा। शोल्डर का आपको नाप सही से लेना है और जो आप जो मैंने फॉर्मूला आपको समझाया सेम उसी तरीके से अप्लाई कर सकते हैं सूट कटिंग के लिए। सिर्फ यहाँ पर हमारी जो चेंजिंग होती है शोल्डर आर्मोल की कटिंग करने में होती है, लेकिन जो कमर से नीचे का हमारा जो भी कटिंग होती है वो सेम तरीका होता है हर एक साइज के सूट में कटिंग करने का, ठीक है। अब नॉर्मल इसकी हम कटिंग करेंगे। इसकी जो कटिंग करेंगे सबसे पहले हमें सीधा कटिंग करना है यहाँ से, और उसके बाद डाउन जो हमने कपड़ा करा है, ठीक है, शोल्डर जो डाउन करा उस पर हमें कटिंग कर देना है। अब यहाँ से जब भी हम कटिंग करेंगे तब भी दोस्तों जब भी हम कटिंग करें बैक पल्ले के आर्मोल पे आपको कटिंग करनी है, फ्रंट पल्ले के आर्मोल पे कटिंग ना करें, ठीक है। इस तरीके से बैक पल्ले के आर्मोल पे हमें कटिंग करना है। अब यहाँ पर जो भी हमने मार्जिन छोड़ा उस पर हमें कटिंग कर देना है, ठीक है। इस तरीके से हमारी कटिंग हो जाएगी। अब एक कुटका लगाना है हमें चेस्ट का, एक कुटका हमें लगा देना है कमर का, एक कुटका लगाना है हमें हिप का, ठीक है। इस तरीके से हमारे कुटके लग जाएंगे। अब बारी आती है एक गले, एक जो कुटका लगाएंगे हम गले ब्रोड का, इस तरीके से कुटका लगा देंगे। ये कुटके लगाने के बाद जब हमारा बैक पल्ला और फ्रंट पल्ला कटिंग हो जाएगा उसके बाद क्या करेंगे, बैक पल्ला इस तरीके से साइड में हटाएंगे। अब हमें फ्रंट की गहराई की कटिंग करनी है। यहाँ पर जो हमने पहले लगाया था फ्रंट क्रॉस के आर्मोल भी निशान, उस पर दोस्तों हमें इस तरीके से कटिंग करना है जब हमारा बैक पल्ला कटिंग हो जाएगा उसके बाद, ठीक है। ये हमारी कटिंग हो जाएगी। अगर हम इसे कटिंग नहीं करते तो क्या होगा, हमारी आर्मोल में झोल आएगी। तो इस वजह से दोस्तों ये चीज़ आपको हमेशा कटिंग करनी है गहराई फ्रंट की, लेकिन आप जब भी सूट कटिंग करें हमेशा आपको बैक पल्ले के आर्मोल पे ही कटिंग करनी होगी। अगर आप फ्रंट पल्ले के आर्मोल पे कटिंग कर देंगे तो आपका सूट गलत कटिंग हो जाएगा। इस तरीके से मैंने आपको समझा दिया किस तरीके से हमारी ये कटिंग होगी। अब इसी नाप से ही मैं आपको बाजू कटिंग करना सिखाता हूँ, क्योंकि नॉर्मल बाजू भी हम आपको सिखा दे रहे हैं जिससे कि काफ़ी आसानी होगी सूट की कटिंग करना, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों ये जो कपड़ा है हमने चब्बर में फोल्ड कर रखा है, दो तय हैं और दो तय नीचे वाले में, चब्बर में ये हमारा कपड़ा हो गया। अब बाजू कटिंग करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होता है, एक ऊपर निशान लगाते हैं इस तरीके से, ठीक है। अब इसी निशान पे हमें रखनी होती है इंची टेप। इंची टेप रखने के बाद हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें लंबाई का निशान लगाना है। जितनी भी आपकी बाजू की लंबाई हो उसमें आपको आधा इंच ऐड करना और साढ़े पंद्रह इंच पे इस तरीके से निशान हम लगा देंगे। अब इस निशान को सीधा करेंगे इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पर हमें तुरपाई का फोल्ड का मार्जिन छोड़ना है। अब यहाँ पर दोबारा से इंची टेप रखेंगे। इंची टेप दोस्तों यहाँ पर रखने के बाद एक निशान लगाएंगे सवा तीन इंच पे। जैसे दोस्तों हमने फ्रंट जो सूट में आर्मो लेंथ का निशान लगाया था, वैसे ही दोस्तों हमारी बाजू का आर्मो लेंथ का निशान लगता है सवा तीन इंच पे, साढ़े तीन इंच पे, चार इंच पे। ये दोस्तों साइज के हिसाब से लगता है कितने साइज में कितना लगाना चाहिए। अगर आपको डिटेल में सीखना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
कटिंग से सिलाई से रिलेटेड वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिलती रहेंगी। इस तरीके से निशान सीधा कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों हमारी बाजू बाइसेप्स का निशान लगता है। जैसे इसमें दोस्तों जो हमारा बाजू बाइसेप्स है सूट का, बॉडी का जो नाप है उसमें हमने बाजू बाइसेप्स दस लिया है, इसमें हम तीन इंच की लूजिंग देंगे। टोटल दोस्तों हमारा तेरह इंच आ जाएगा। इसी तरीके से आपको कोई सा भी साइज हो, बाजू बाइसेप्स जो होगा बॉडी का, उसमें आपको तीन इंच की लूजिंग देनी है और जो तैयार आएगा उसी हिसाब से हमें कटिंग करना है। जैसे तेरह इंच का हाफ हो जाएगा साढ़े छः इंच, इस तरीके से निशान लगा देंगे। मोहरी का निशान है हमारा नौ इंच, साढ़े चार इंच हो जाएगा, इस तरीके से हमें निशान लगाना है। अब यहाँ पर हमें सेफंटी लेनी है। सेफंटी की मदद से यहाँ पर ये निशान हम इस तरीके से सीधा करेंगे। यहाँ पर हमें टाइट लूज का मार्जिन छोड़ते निशान सीधा करना है। इस जगह पर दोस्तों हमें आर्मोल की शेप देनी है फिनिशिंग से बाजू की, और इसी बाजू के आर्मोल पे ही हमें कटिंग कर देना है। ठीक है, इस तरीके से हमारा एक कुटका लग जाएगा ऊपर की तरफ, यहाँ पर लग जाएगा एक बाजू का कुटका, एक कुटका लग जाएगा दोस्तों यहाँ पर हमारी लंबाई पे। ठीक है, ये कुटका लगने के बाद हमें क्या करना है, बाजू इस तरीके से ओपन करनी है। ये दोस्तों जो हमारी बाजू डबल में कटिंग करी हुई है, ठीक है, इस तरीके से ओपन करने के बाद जैसे हमने फ्रंट पल्ले के सूट के आर्मोल की कटिंग करी थी, उसी तरीके से यहाँ पर हमें बाजू की भी गहराई कटिंग करनी होगी। ठीक है, सेम तरीका रहेगा, लेकिन ये हमारी बाजू की गहराई की कटिंग हो रही है, वहाँ पर दोस्तों हमारी सूट की गहराई की कटिंग हो रही थी। यहाँ पर दोस्तों इस तरीके से इतना कपड़ा जब हमारा निकलता है फ्रंट से और बाजू से, तो क्या होता है आर्मोल में हमारी झोल नहीं आती है। तो दोस्तों मैंने आपको समझा दिया तैंतीस चेस्ट साइज simple suit की कटिंग करना अगर आपका पीछे का गला जीरो से साढ़े चार इंच है। तो दोस्तों मैंने जो आर्मोल का और शोल्डर का फॉर्मूला समझाया था, सेम आपको वैसे ही अप्लाई करना है, कोई सा भी आपका साइज हो सकता है। ठीक है, अब मैंने दोस्तों ये समझा दिया। अगर आपको सिलाई से रिलेटेड वीडियो और भी देखनी हो तो दोस्तों इसी के वीडियो के स्क्रीन पे आपको वीडियो दिखाई दे रही होंगी, वहां से क्लिक करके आप देख सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो ये अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑल कर देना, जिससे कि हमारी नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। Thank you for watching. Video अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना।